एलो प्यारे बच्चो कैसे हूआ बच्चो आज हम आपकी क्लास की क्लास फॉर्थ की इंग्लिश की वक्षिट करेंगे बच्चो सीख़़ें नेम ओप स्टूडेंट में आपका नेम आएगा और डेट आएगी जिसकी नावक्षिट को सोल करोगे हमारा learning area बच्चो reading and writing तो बच्चो आज हम सीखेंगे must or must not first question है बच्चो आपका complete the following sentences with must or not, must not must का आर्थ होता है बच्चो हमें काम करना चाहिए must not का मतलब ये काम हमें नहीं करना चाहिए example दे रखा है बच्चो first you must not come late in the school, तुमें school में देरी से नहीं आना चाहिए, तो यहां पर हमने लगाना था must not, ठीक है second है बच्चो you must keep quiet in a library, तुमें library में शांती से बैठना चाहिए library में शांती रखनी चाहिए तो यहां must आया यहां पर must मतलब चाहिए, ठीक है, जो काम हमें नहीं करना चाहिए, वो must not लगाना है, जो काम हमें करना चाहिए, वाँ पर हमें must लगाना है, ठीक है first है बच्चो you save water, तो यह अच्छी बात है, कि हमें पानी को बचाना चाहिए, तो यह आएगा बच्चो you must save water, तुमें पानी को बचाना चाहिए ठीक है, अब बच्चो second है you, आपर आएगा बच्चो must note you must note waste time तुम्हें time को बरबाद नहीं करना चाहिए बच्चो third है you must follow the traffic rule traffic नियमों को तुम्हें मानना चाहिए, तुम्हें आपर बच्चो आएगा must, ठीक है हमें जो traffic के नियम है यातायात के नियम है उनको follow करना चाहिए, तो इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे must बच्चो fourth है, you must use dustbin तुम्हें dustbin का use करना चाहिए, कचरा पात्र का use करना चाहिए, इसलिए यहाँ पर भी बच्चो आएगा must बच्चो fifth है, you must not tear page का मतलब है, तुम्हें कागस को फाड़ना नहीं चाहिए क्या बच्चो यहाँ पर आएगा must note, मतलब आपको बिकार में पेज को नहीं फाड़ना चाहिए बच्चो अगला है, you must keep your classroom clean आपको अपना जो classroom में वो साफ रखना बच्चो यहाँ पर आएगा must note, कि यह हमारे स्वास्ते के लिए हैल्थ के लिए फुरा है तो अगला है you must wear your school uniform, आपको अपनी school uniform पहननी चाहिए, यहाँ पर आएगा must, नहीं थे बच्चा you must not eat junk food, because it's not healthy you must not eat junk food, आपको junk food नहीं खाने चाहिए यह हमारी हैल्थ के लिए अच्छा नहीं है तो आएगा must take an umbrella, because it is rainy मैं चाहते को ले रहा हूँ, क्योंकि बारिश हो रही है, रेनिंग कारता ना बारिश हो रही है, तो यहाँ पर must आएगा, क्योंकि किस तरह से आपको आज worksheet में must note को use करना था, जो आपने कर लिया है, अब आप अपनी workbook को complete करके, अपनी detail को दिखाईएगे, और अपने friends को भी बताईएगा, इससे की उनकी भी मदद हो, ठीक है बच्चो, thank you